मार्केट में बहुत सारे स्ट्रेटेजीज है, बहुत सारे लोग यूट्यूब पे बहुत सारे स्ट्रेटेजीज बताते हैं, लेकिन उसमें से एक्यूरेसी बहुत कम स्ट्रेटेजीज में होता है। बहुत सारे लोग तो स्ट्रेटेजीज के नाम पे बस वीडियो बनाने के पीछे लगे पड़े हैं, लेकिन आज मैं आपको कुछ ऐसे स्ट्रेटेजी बताऊंगा। आज का जो स्ट्रेटेजी है उसको आप बहुत ध्यान से सुनिए। आपका भले आप नए हो, सबसे मजा तो तब आएगा आप नए हो, ताकि आपको कुछ समझने और सीखने को एक बार में अच्छे से मिलेगा। और जो पुराने हैं पर वो लोग लो, रोज नुकसान कर रहे हैं, तो उनके लिए भी ये एक रामबाण उपाय होने वाला है। देखिए, एक बात को आज आपको गार्ड बांधना पड़ेगा, आप 17 स्ट्रेटेजीज को फॉलो नहीं कर सकते। अगर 17 स्ट्रेटेजीज को फॉलो कर रहे हैं, it means you are following nothing. मतलब आप अगर सब स्ट्रेटेजीज को फॉलो करेंगे तो आप इसमें पैसा नहीं कमा पाएंगे। आप चुनिंदा कुछ स्ट्रेटेजीज को ले लीजिए और ऐसे स्ट्रेटेजीज लीजिए जिससे आपको सच में उसका फायदा होगा। महीने में 22 ट्रेड होते हैं, महीने में 30 दिन होता है, होता 22 ट्रेड है। क्यों? शनिवार रविवार बंद होता है, तो 22 ट्रेड होता है। 22 में से 18 दिन आपको मैं जो स्ट्रेटेजी बताने वाला हूँ ये आपको पैसा देगा, गारंटी से पैसा देगा। ये हो नहीं सकता कि आपको पैसा नहीं मिलेगा। कैसे नहीं मिलेगा मैं आपको एक एक करके बताता हूँ। सीधा वीडियो पे आता हूँ, टॉपिक पे आता हूँ, शुरू करते हैं। कितने बजे का स्ट्रेटेजी आपने थंबनेल में देख लिया होगा, 9:15 का। 9:15 को करना क्या है आपको पता है? आप नुकसान में क्यों जाते हैं? एक तो आपको दूसरी की स्ट्रेटेजीज अगर समझ में आ भी आ रही है तो कम आ रहा है, लेकिन आप क्या करते हैं, आप उसको सीधा फॉलो करते हैं लेकिन बिना जांच पड़ताल किए, और उसमें प्रोटेक्शन नहीं है। मैं जो स्ट्रेटेजी बताने वाला हूँ इसमें प्रोटेक्शन ही प्रोटेक्शन है। करना क्या है, आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहले मार्केट जिस समय खुलता है, छोड़िए लोगों की बातों को कि मार्केट खुलने के साथ साथ ही 5 मिनट वेट करें, फिर आप ये करें वो करें। अरे वो उन लोगों के लिए होता है जो लोग बहुत पैसा गवा के आज सीख के बैठे हैं। आप समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूँ? तो सीधा अब मैं, मैं उन लोगों की बातों को भी आपको ध्यान में देना है और मैं भी जो बोल रहा हूँ ये भी आपको समझना है। 9:15 को आपको स्ट्रैटेजी को आपको एग्जीक्यूट करना है, मतलब मार्केट खुलते ही करना क्या है, सुनिए ध्यान से। आपको सीधे सीधे एक सीई बाय करना है, एक पीई बाय करना है। आपका प्रीमियम कितना होगा ये आप डिसाइड करिए। आप क्यों डिसाइड करेंगे, मैं क्यों नहीं बताऊंगा? इसका सबसे बड़ा कारण है कि आपके पास पैसा कितना है मुझे नहीं पता है। लास्ट कितना आप प्रीमियम ले सकते हैं मैं वो बता सकता हूँ, तीस, तीस रुपए का प्रीमियम ये लास्ट है, इसके नीचे मत आइए। मैं आउट ऑफ द मनी की बात करूँ, इसके ऊपर आप जितना आप ले सकते हैं आप उतना आप लगाइए, कोई दिक्कत की बात नहीं है, सब में ये अच्छा काम करता है। तीस रुपए वाला क्यों, मैं इसके पीछे एक लॉजिक आपको बता देता हूं। सबसे पहले जब आप नया वीडियो, सॉरी माफ कीजिएगा, सबसे पहले जब आप नया ट्रेड लेंगे, नया स्ट्रैटेजी फॉलो करेंगे, भले आप पेपर ट्रेडिंग करके देखिए, तो तीस रुपए वाला प्रीमियम आपके लिए सबसे अच्छा इसलिए होता है, इसके पीछे का लॉजिक समझने की कोशिश करें। देखिए तीस रुपए में होगा ये कि तीस रुपए का अगर, अगर वो सीई अगर आप लेते हैं और कुछ देर बाद वो तीस का अगर सत्तर बन जाता है, तो पी का हाल क्या होगा? पी का हाल होगा अगर नीचे आता है तो वो होगा मैक्सिमम 12 या 15। आप फर्क देखिए, जहां पे सीई आप लेते हैं तो 30 का हो जाता है 70 और पी हो जाएगा आपका 15, सिर्फ आधा। जहां पे आपका सी दोगुना से ज्यादा होता है और पी आपका आधा ही खर्चा होता है। और इसका अगर उल्टा, पी अगर नीचे आता है तो इसका उल्टा होगा। आपको समझ में आ गया मैं आपको क्या बोलना चाहता हूँ? मतलब आपका घाटा कम होगा, आपका फायदा ज्यादा होगा। अब आते हैं हमारे स्ट्रेटेजी पे। आपको करना क्या, मैंने आपको एक पहला पॉइंट है 9-15 को आपको एक सीई और एक पीई ले लेना है। आप चाहे आप इन द मनी लीजिए, आप चाहे आउट ऑफ द मनी लीजिए, आप चाहे एट द मनी लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, निश्चिंत होकर लीजिए, आपका नुकसान नहीं होगा। मैंने आपको रीजन बता दिया है कि जिस तरफ बढ़ता है उस तरफ का प्रीमियम ज्यादा बढ़ेगा और दूसरा वाला कम घटेगा। ठीक है, समझ में आया? अब मान लेते आपने बिल्कुल मार्केट खुला यहाँ पे, हम कल की बात करते हैं, कल मतलब शुक्रवार की बात करते हैं। शुक्रवार का मार्केट खुलता है चालीस हजार सात सौ आठ सौ के आसपास कहीं खुला था। वहां से कितना आया मार्केट नीचे, आप देखिए यहां तक, इस लेवल तक आया। ये लेवल क्या है, ये सीधा आपको दिखाएगा 400 के नीचे तक है। 400 मान लेते हैं, साढ़े सात सौ से लेके हम ये मान लेते हैं साढ़े सात सौ से लेके 400 तक नीचे आया है। तो ये कितना ज़्यादा है, साढ़े सात सौ मान लेते हैं, सात सौ से लेके 400, तो ये आपका 300 पॉइंट है। हम ये मान के चलते आपने तीस रुपए वाला ही प्रीमियम लिया था। ध्यान से सुनिए, वीडियो पूरा देखेंगे ना तो आपका फायदा होगा, बीच में से छोड़ के जाएंगे तो एक तो आप ट्रेडिंग में तो नुकसान कर रहे हैं, तो वीडियो देख के कुछ फायदा आपका हो सकता है, तो बने रहिए वीडियो में। हम तीस रुपए वाला ही एक आपको समझाने के लिए, वो तो आपके ऊपर है आप कितना वाला प्रीमियम खरीदते हैं, हम तीस रुपए वाला लेते हैं, ठीक है। तो तीस रुपए वाला शुक्रवार को ये कितना प्रीमियम हो जाएगा, तीन सौ का आसानी से तो नौ सौ तक चला जाता है, माफ कीजिए नब्बे तक, नब्बे नहीं होगा अस्सी तक तो जाएगा ही, तीन सौ, तीन सौ पॉइंट का, ठीक है, इतना हो जाएगा। और अगर इतना नहीं भी होता है तो कम से कम आपका सत्तर तक जाएगा। डिपेंड करता है कि मूवमेंट किस तरीके से हो रहा है, क्योंकि 300 जाने के लिए उसका समय कितना ले रहा है आपको ये भी देखना पड़ेगा। बहुत जल्दी जल्दी अगर पहुंच रहा है तो कम समय में पहुंच जाएगा, बहुत धीरे धीरे पहुंचेगा तो आ, आपका प्रीमियम भी घटेगा। तो हम इन सबको काउंट करके बात कर रहे हैं। जहां पे आपका तीस रुपये का सत्तर या अस्सी हो जाता है, वहां पे आपका घटेगा कितना, पीई सीई पंद्रह तक आएगा, मतलब आधा होगा, और यहाँ पे आपका दुगना हो जाएगा। आपका फायदा कितना हो रहा है फिर, सीधा सीधा आपका फायदा एक लॉट की बात कर रहे हैं, एक लॉट में 25 होता है, ठीक है। एक लॉट में कम से कम अगर आप इतना भी ले लेते हैं तो कम से कम आपका तीन सौ रुपये का फायदा होता है। मैं इतना बेसिक बात कर रहा हूँ एक लॉट का, वो भी तीस का प्रीमियम का, दोनों मिला के खर्चा होता है लगभग आपका एक हज़ार रुपये। एक हज़ार में आपका तीन सौ का नेट प्रॉफिट है।
अब आप तय करिए कि आपके पास कितना कैपिटल है, आप कितने लॉट ले सकते हैं या आप कितने वाला प्रीमियम कितने लॉट ले सकते हैं। जितना बड़ा प्रीमियम आपके पास होगा, इन द मनी होगा, तो उतना ज़्यादा पॉइंट बढ़ेगा, सीधी सीधी बात है। उसी हिसाब से अगर आप कम वाला प्रीमियम लेते हैं, लॉट बढ़ा देते हैं, तो भी वो एक ही बात कहलाता है, ठीक है, दोनों ही एक जैसे ही होता है बस। हाँ, इन द मनी में होता ही है कि आपका प्रीमियम बढ़ता बहुत जल्दी है, ये सबसे बड़ा फायदा है। ये उन लोगों के लिए भी मैं वीडियो बना रहा हूँ जिनके पास मनी बहुत कम है या नई शुरुआत करना चाहते हैं और बहुत अपने लाइफ को बहुत सीरियसली पैसे को लेते हैं और सोचते हैं कि मैं पैसा इन्वेस्ट करूंगा सोच विचार करके, तो उनके लिए खासकर ये वीडियो है कि आप एक हज़ार रुपये से ऑप्शन ट्रेडिंग बिल्कुल शुरू कर सकते हैं। अब मैं आपको बता रहा था कि आपको बाईस ट्रेड में अठारह ट्रेड आपको मिलना ही है। एक दिन का मैंने आपको बता दिया, पिछला दिन चलते हैं, उससे पहला गुरुवार को बात करते हैं। गुरुवार को भी देखिए, शुरुआत यहाँ से होती है और ये नीचे यहाँ तक आ गया था, यहाँ पे भी आपका फ़ायदा है। आप उससे पहले दिन चले जाते हैं, उससे पहले दिन अगर आप होल्ड करके रखते हैं तो देखिए यहाँ तक पहुँचता है। आप खरीद रहे हैं यहाँ से, यहाँ से आप खरीद रहे हैं, कुछ यहाँ तक आके खरीद रहे हैं, आप यहाँ तक पहुँचते हैं तो कितना सारा आप पॉइंट आपका बढ़ जाता है। आप कितना भी पीछे जाइए आपको मुनाफा दिखेगा तो दिखेगा। और सबसे बड़ी बात, अच्छी बात क्या है, आप एक सी पी लेते हैं, मतलब आपका नुकसान होने के चांसेस तो पहले ही खत्म हो जाते हैं। अगर आप एक ले लेते हैं तो धीरे धीरे नीचे आएगा, दूसरा लेते हैं तो फिर वो मन में डर बना रहता है, तो इसको हेजिंग कहते हैं। हेजिंग करेंगे तो आपका फायदा ज़्यादा होगा। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। समझ में आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। बने रहिएगा मेरे वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।